नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से दोस्तो सचीश रद्धा से कमिन्स में जरूर लिखे हर धर महादेव दोस्तो एक मार्च को महा शिवरात्री पर तीन राशियों का सप्ना होगा पूरा दोस्तो महाशिवरात्री शिव और शक्ती के मिलन का महापर्व है हमारे पूरे देश में महाशिवरात्री का त्योहार बड़ी ही धूमधाम के साथ मनाय जाता है फालगुन महाक के कृष्ण पक्ष की चतुरदशी तिथी को ये महापर्व मनाय जाता है इस बार महा शिवरात्री पर भगवान शिव की पूजा एक मार्च 2022 दिन मंगलवार को की जाएगी दोस्तों इस बार साल 2022 की महा शिवरात्री खास संयोग के साथ आ रही है एक मार्च को इस महा शिवरात्री पर दो शिव योग बन रही है धनिष्टा अनक्षत्र में परीग योग महाशिवरत्री पर लगीगा इस दिन शिवजी की पूजा करने से विशेश सफलता की प्राप्ति होती है और इस दिन पंच ग्रही योग भी बन रहा है ये भी कई राशियों के लिए बड़ा शुप्रभाव लेकर आने वाला है दोस जिसके चलते कुछ राशिवालों के लिए बहुत ही जादा शुप्य महाशिवरत्री रहने वाली है साथ ही साथ बता दें कि भगवान भोलेनात की असीम कृपा कुछ विशेश राशियों पर बनने वाली है जिसके कारण इन राशियों का सपना होगा पुरा दोस्तों आग चार पहर की पूरा करना महाशिवरत्री के दिन काफी शुब माना जाता है चार पहर की पूरा में भगवान भोलेनात की पूजा कर सकते हैं और उनके मंत्र उनम शिवाय मंत्र का जप आप जरूर करें दोस्तों इस बार की महाशिवरात्री पर कई सारे दुर्लब राज योग और धन योग का नर्मान हो रहा है साथ ही साथ इस दिन सरवात सिद्धी योग भी बन रहा है और भी कई सारे दुरलब योग बनने से इस बार की महाशिवरात्री काफी शुब मानी गई है महाशिवरात्री के दिन भगवान भोलेनात और माता पारवती की पूजा विधी विधान से करनी चाहिए क्योंकि महा शिवरात्री भोलेनाथ और मापारवती को समर्पित है इस दिन भगवान भोलेनाथ और माता पारवती काफी प्रसंद मुद्रा में रहते हैं जो भी भक्त पूरे नियम से और श्रद्ध से इनकी पूजा आराधना करते हैं उनकी सभी मनों कामना भगवान भोलेनाथ और माता पारवती जरूर पूरी करते हैं इस दिन भगवान शिवजी का अभिशेक करें कच्चे दूट से और स्वच जल से और आप इस दिन उन्हें भांग धतूरा बेल पत्र जरूर चढ़ाईए चावल मिस्री चढ़ाईए शहर चढ़ाईए विशेश कर इस दिन भांग चढ़ाईए महादेव के शिवलिंग पर अगर आप इन चीजों को चढ़ाते हैं और स्वच जल्वे दूट से भिशेख करते हैं तापकी जीवन के सभी कष्ट महादेव तुरंत ही दूर करते हैं दोस्ता बताना चाहेंगे के इस बार की महाशिवरात्री एक कई सारे दुल्लब राज योग लेकर आई है जिसके चलते भगवान भोलेनाथ की कृपा कुछ विशेश राशियों पर पढ़ने जा रही है खासकर तीन राशिया ऐसी है जिनका सपना पूरा करने वाले हैं भगवान भोलेनाथ और मापारवती इन राशियों की किस्मत अब भगवान भोलिनात चमकाने वाले हैं जी हाँ एक मार्च को महाशिवरात्री के दन भगवान भोलिनात की कृपा से तीन राशियों का सपना पूरा होगा क्योंकि इस दन कई सारे योग और राज योग और धन योग का निर्मान हो रहा है जिसके चलते इस दिन भगवान भोलिनात और मापार्वती काफी प्रसंद मुद्रा में रहते हैं और इनकी आपार कृपा द्रिष्टी इन तीन राशियों पर पढ़ने वाली है जी हाँ इन तीन राशियों का अब सपना पूरा होगा तो आईए अब जानते हैं कि आखिर ये भागेशाली राशिया कौन सी है दोस्तों बताना चाहेंगे कि सबसे पहली और खुश नसीब जो राशिय है वो है मेश राशी जी हां मेश राशी के जातकों को बताना चाहेंगे कि अब भगवान भोलेनात की अपार कृपा दृष्टी आपके उपर बनी रहेगी भगवान भोलेनात की कृपा से महाशिवरत्री के दिन कई सारे सुनहेरे मौके मिलेंगे जीवन में चल रही परिशानिया अब भगवान भोलेनाथ दूर करने वाले हैं अनेक जगाहों से आपको धन का लाब होगा रुके हुए तमाम पेंडिंग कामों में सफलता प्राप्त होगी भगवान भोलेनाथ की कृपा से अब आपको दिंदुगनी राच चोगनी तरक्की से कोई नहीं रोक सकता धन से माला माल बनने से कोई नहीं रोक सकता करोड़ पती बनने के कई सारे सुनहेरे मौके मिलेंगे अपने खुद के नए घर की किसी की इच्छा थी तो नए घर की शुरुवात होगी गाड़ी बंगले की अगर इच्छा थी तो वो भी भगवान प साथ ही रिन कर्जों से भी मुक्ति मिलेगी अनेक जगाहों से आपको धनलाब की प्राप्ति के योग बन रही है अब जिन भी योजनाओं पर काम करेंगे उसमें आपको सफलता अधिक से अधिक मिलेगी आपके द्वारा किये गए निर्ने काफी सरहाणिये होंगे जो भी नि का सफना पूरा होने वाला है इसदिन कई सारे दुल्लब राजयोग और धमियों का नर्मांड रहा है जिसके चलते महादेव की विश्वेश क्रिपा आपके उपर रहेगी कर्ण्याराशी के जातकों को महादेव की क्रिपा और माता पार्वती की क्रिपा से धन से माला माल बनने से कोई भी नहीं रोक सकता बता दे कि इसमें आपका वैवाहिक जीवन काफी सुख में रहेगा और अगर आप अव विवाहित हैं और अच्छे जीवन साथी की कामना करते हैं तो वह भगवान भुलेनात की करता और मजबूती देखने को मिलेगी संतान प्राप्ति के प्रबल योग बनेंगे संतान के सपने पूरे होंगे संतान की इच्छाएं पूरी होगी जो भी आप मन्न में ख्वाहिश रखे हैं वह सभी ख्वाहिश भगवान भुलेनात आपकी पूरी करने वाले हैं बता द अनेग जगहों से धन का लाब होगा समाज में मान समान बढ़ेगा समाचिक प्रतिष्ठा में व्रिध्धी देखने को मिलेगी अनेग जगहों से धनका लाब होगा जिन योजनाओं पर आप काम कर रही हैं उन sometime पर खरा उत्रेंगे वानी मिठास आएगी मीठी वानी बोलकर आप लोगों को प्रभावित करते नजर आएंगे, बता दे कि इस समय आप अपने घर परिवार के लिए सुख साधनों में वृध्धी करेंगे, अनेक जगाहों से आपको मान सम्मान की प्राप्ती होगी, नौकरी में प्रतिष्ठा और प्रमोशन को लेकर जो चिंताय थी वो दूर होंगी और एक बहतर अच्छी नौकरी लगेगी, जो सपने आप देख रहे थे सरकारी शेत्र में, उसमें आपको काम्याबी प्राप्त होगी, बता दे कि प्राइविट सेक्टर में भी आप बड़ी उपलब्दिया प्राप्त करेंगे, अब अगली राशी, तीसरी जो राशी है वो है मिथुन राशी, जी हां मिथुन राशी के जात को अब आपके सपने पूरे होने वाले हैं, आपको अने जगाहों से बड़ा धनलाब होगा, विशेशकर जो भी इच्छाय थी, जो भी मनोकामनाय थी, भगवान भुलेनात की क्रिपा से अब वो दूर हो प्रेम संबंदों में मजबूती और प्रदारता देखने को मिलेगी, धन संपत्ती अश्वरे ब्रिधी करते नजर आएंगे, गाड़ी वाहन का सुक प्राप्त करेंगे, अनेक जगाहों से बड़ा धनलाब होगा, जो काफी समय से परिशानिया चल रही थी, उन सभी प्रेम मंजूर होंगे, जिससे आपकी आर्थिक स्तित्री में सुधार होगा, पार्टनर्शिप में बिजनस व्यापार करते हैं, तो जबर्दस्त लाब देखने को मिलेगा, भगवान भोलेनाथ के क्रिपा से अब आपको अनेक जगाहों से धनका लाब होगा, आपकी जो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, जल्द मुलाकात होगी अगली वीडियो में, हर हर महादेव, जै महाकाल!